है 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 वेल्कम अब्रीवन आप सभी का हमारे प्लैटफॉर्म कॉंपटिशन कम्मुनिटी पे एक बार फिर से सब्सक्राइब कि मैं धीरा ज्याद हो यहां पर आज आप लोगों साथ में डिसक्स करने वाला हूं का लेक्शर टू से पहले कि अगर हम बात करें तो इस पार्ट वन की बात करें तो यहां पर लोगों ने इस पार्टिक्लर चैप्टर से जूले हुए कुछ बेसिक कॉंसेप्स जैसे कि आप सेल्फ कोडिंग को भी डिसक्स किया अगर हम बात करें प्रिवेस क्लास की तो प्रिवेस क्लास में हम लोगों ने अल्फाबेटिकल कोडिंग में वैरियस लॉजिक्स को भी सीखा जो कि आज के इस सेशन में हम लोग क्या करने वाले हैं यूज करने वाले हैं तो आज के करों कुछ महत्रपोर्ण बाते में आप लोगों को बता देना चाहता हूं जैसा कि previous lecture में starting में ही मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोगों को इस particular lecture का जो short notes है यह साथ ही साथ chapter complete होने के बाद जो इससे जूड़े हुए आपके लिए practice questions है वो आपको टेलिग्राम ग्रूप या टेलिग्राम चैनल के मार्जम से उपलग विकराए जाएंगे जो कि किसी कारणवाज संभव नहीं होता का लेकिन जो भी आपके short notes थे उस particular lecture से जुड़े हुए या उसके बाद जो भी lectures आपको provide कराएगे या फिर आपका लेक्चर रहा हो या फिर आपका मैस कर रहा हो या फिर इंग्लिश की हम बात करें तो इन सभी lectures के जो short notes है वह आपको already competition community की website के available करा दिये गया है जहां से जाकर क्या कर सकते हैं इसको download कर सकते हैं clear तो I hope कि इस समस्या से जो भी जुली हुई कि आप लोगों के मन में दुविधाय थी वह भी क्या हो गई होंगी clear हो गई होगी तो चलिए start करते हम लोग आज का हमारा session आज कि अगर हम session की बात करें जैसा कि मैंने कहा हम लोग यहाँ पर discuss करने वाले है numerical coding यहाँ पर जैसा कि मैंने आप लोगों को अलड़ी बताया था lecture one में कि यहाँ पर आपको कुछ words दिये गए होंगी और उनके code numbers के form में दिये गए होंगी जैसे कि हम alphabetical coding की बात करते हैं त लेकिन यहाँ आपको numbers के form में code देखने को मिल रहे हैं अच्छा जैसा कि हम लोगों alphabetical coding में जो भी logic सीखे वो तो हम लोग यहाँ पर use करेंगे ही करेंगे साथ ही साथ कुछ नए logic के साथ में भी हम यहाँ पर introduce होने वाले हैं तो first of all हम लोग बात करेंगे approach की तो जो approach हम लो हम लोग उसी approach को यहाँ भी follow करने वाले हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर question की question में आपको दिया गया है in a certain code language cadder is written as six two eight one four and born is written as five three one seven then how is wrote written in that code clear तो काफे कुछ हम सीख चुके हैं और सीख चुके हैं तो हम use क्यों ना करें कैसे खुद को रोख पाएंगे है ना तो हम क्या करेंगे पटा-पट से लिखेंगे cadder उसके नीचे लिखेंगे code और लगाने लग जाएंगे logic क्या खिर किस logic के अंतरगत यहाँ पर जो भी आपके given numbers है तो थोड़ा patiencefully आपको इतना hard work ही नहीं करना है सबसे पहले आपको क्या चेक कर लेना है जो आपके given word है जैसा कि यहाँ पे दिया गया है cadder और born दो आपको given words के लिए code दिये गया है और तीसरे word के लिए पूछा गया है तो इस प्रकार के प्रश्ण में जो सबसे पहले आपका अप्रोच होना चीए वो क्या होना चीए उसके बारे में लोग चर्चा करेंगे हम कर सकते हैं तो हमें यहां पर कुछ भी logic लगाने के आउशकता नहीं जैसे कि हम बात करेंगे यहां पर आर की position fourth है fourth number के आपको one दिखाई दे रहा है यहां बार्ण में आर की position third है third number के आपको one दिखाई दे रहा है यानि कि हम कह सकते हैं हर एक particular letter के लिए एक code यहां पर है और अगर हम बात करें उस code की तो वह same position पर है या कह सकते हैं कि letter के सामने है अगर इसको हम लिखते है previous approach तो letter के सामने यहां पो उसका code दिखाई दे जाता अब अपने को कोई logic लगाने क्या हो शकता नहीं है आर यहां पर है आर यहां पर है तो यहां पर भी option number a में ही आपको केवल one over three दिखाई दे रहा है तो पूरा का पूरा आपको solve करने की भी जरूरत नहीं कुछ लोग कसम खाके भी बैठे होंगे कि जब तक पूरा answer निकाल नहीं लेंगे तब तक option की तरफ देखेंगे तो ऐसा नहीं करना है ठीक है option की तरफ भी आपको और यह आप पर नंबर पर तो अपको element हो जाएगा एट ही जाएगा तो इस प्रकार option number a क्या हो जाएगा दिए गए प्रशन के लिए बात कर लेते हम लोग यहां पर अगले question की अगले question air tail के लिए आपको code दिया गया है और रेनुका के लिए आपको code दिया गया और पूछ सकते हैं T R L E यह तो आपको A A T L में ही मिल गया और जो बचा आपका U वो आपको कहां से मिल गया रहनुगा से मिल गया यानि कि जो वर्ड टर्टल है वो आपके इनी दो गिवेन वर्ड के लेटर से फॉर्म किया जा सकता है यानि कि अपने को एक्स्टा एंफर्ट करने की जरूवत जैसा कि आप देए वर्ड के लिए फोर्ट नंबर कर दिखा है और बात पर और यहां तो केवल किवल यह आप दिख सकते हैं option number a में पर्स्ट और fourth element आपको तू दिखाई दे रहा है पूरा हुल करने की जरूरत नहीं है verify करने के लिए आप देख सकते हो यहां पर यू है और यहां पर यू की position है fourth तो second number पर अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा option में four हो जाएगा जो क्या हो जाएगा one और इकी बात करें तो इक लिए कोड हो जाएगा seven यानि कि option number आपका सही विकल्प हो जाएगा दिए गए प्रश्ण के लिए चलिए बात कर लेते हैं लोग यहां पर अगले प्रश्ण की अगले अगर हम प्रश्ण की बात करें तो बोला है एंशेंट के लिए code 8469447 और बुचर के लिए code दिया है 76761049 अब अगर आप ज्धान दें तो यहीं से आप पिक कर सकते थे कि यहां के अपने को लॉजिक फाइंड करने के और शक्ता पड़ेगी जैसे कि बुचर में बी यू टी सी अलग अलग यहां पर आपको element दिखाई दे रहे हैं जबकि number यहां पर आपको repeated form में दिखाई दे रहे हैं यानि कि अपने को क्या करना पड़ेगा आप कोड लॉजिक फाइंड करोगे चलो तो सबसे पहले क्या करेंगे हम कोई यहां पर वर्ड टिक कर लेंगे जैसे कि हम बात करें एंशेंट यानि कि यहां पर भी अगर मैं बात करूं तो आपका approach सेम होने वाला है यहां पर भी आपके place value और opposite letter उतने ही helpful होने वाले हैं जितने की आपके alphabetical coding में थे तो first of all हम यहां पर क्या करेंगे a n c i e n t हम क्या लिखेंगे word लिखेंगे word के लिए हम क्या करेंगे given code लिखेंगे जो की क्या दिया गया है 8469447 clear place value की बात करें तो 1 14 3 9 5 14 और 7 clear चलब अब इस प्रकार के प्रस्ट में आप logic कैसे pick करोगी कि क्या logic लगा है उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे जब कभी किसी भी particular letter के opposite letter जिसकी place value क्या हो single digit में हो जैसे घर हम word butcher की बात करें तो u का opposite क्या होता है F, F की place value किसमें मिलेगी, single digit में मिलेगी, T की opposite की बात करें तो क्या होता है, G, जिसकी place value क्या मिलेगी, single digit में मिलेगी, R की opposite letter की बात करें तो क्या होता है, I, जिसकी place value किसमें मिलेगी, single digit में मिलेगी, और इन letters के अगर हम बात करें place value आपको as it is लिखी हुई मिलेगी, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं R के जगे पर 9 आपको लिखा हुआ मिल रहा है T के सामने के अगर आपको 7 लिखा हुआ मिल रहा है और U के सामने आपको 6 लिखा हुआ मिल रहा है यहां पे भी आप देख रहे हैं कि t के सामने हम आपको क्या लिखा हुआ मिलना है 7 मिलना याई कि t के opposite letter की बात करें तो क्या होता है g होता है और g की place value क्या होती 7 होती तो आपको as it is यहां पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है जबकि हम बात करें बाकी के elements की तो इनके जो भी opposite letter होगी उनकी place value क्या होगी double digit में होगी n के opposite letter के हम बात करें तो क्या होता है m होता है m के हम place value की बात करें तो कितना होता है 13 होता है 13 के अगर हम बात करें के digits 1 और 3 का जब हम sum करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा 4 मिल जाएगा तो अगर आपको place value याद हो गई होगी जैसे कि मैंने पहले ही कहा था कि आपको यह एन के साथ 14 दिखाई देता है और इसके आप logic के अगर बात करें तो क्या हो रहा है sum of the digits of place value वो भी किसकी opposite letter की यानि कि विपरीत अक्षरों के स्थानी मान के अंकों का योग यहां पे आपका जो logic बनता हुआ दिखाई दे रहा है और E की बात करें तो E का opposite V, V की place value होती है 22 तो 2 प्लस 2 को करोगे तो 4, I का opposite R होता है R की place value होती 18, 1 प्लस 8 करोगे तो 9, C का opposite X होता है place value होती 24, 2 प्लस 4 करोगे तो 6, N का opposite M होता है 13 place value होती 1 प्लस 3 करोगे तो 4, और E का opposite होता है Z, Z की place value होती 26, 2 प्लस 6 करोगे तो 8, तो यहां पे logic पता चल चुका है अब हम क्या करेंगे पूछेगा है शब्द के लिए कोड यहाँ पर निकालेंगे पूछा किसके लिए गया है शोर के लिए S, H, O, R, E E का पोजिट V, last में क्या मिलेगा 4, R का पोजिट I, फिर क्या मिलेगा, 9 option number B will be the right answer for the given question O के लिए code क्या होगा L होगा, L की place value बारा तो क्या मिलेगा, 2 औरे, 3 H का पोजिट क्या होगा, S S की place value, 19 1 और 9 मिलाओगे तो 10 और H का पोजिट S का पोजिट, H यानि की 8 तो देखो कई बार यहाँ पे अगर place value मेंने का sum of the digit क्या होता है, आईजर होल भी होता है और in unit digit होता है तो यहाँ पे अगर H का पोजिट क्या होगा, S होगा तो S के लिए आपको 1 लिखा हुआ भी दिखाई दे जाएगा कई बार, 10 लिखा हुआ भी दिखाई दे जाएगा, इस पे हम लोगोंने अल्रेटी तो 3 करके, वैसे वैसे लेक्चर में आपको वर्ड कोरोना भी दिखाई दे रहा है चली, अगर हम बात करें कोरोना के लिए कोड जिया गया है 47106762 और पूछा किसके लिए गया है अक्टिव के लिए, चलो वैसे वाकई में कोरोना क्या है अक्टिव है, फिर है लगी, चलो तो अगर हम बात करें, यहां पर सीधे-सीधे अपने को क्या करना है, लॉजिक फाइंड करना है तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, वर्ड लिखेंगे C-O-R-O-N-A कोड की बात करें, तो क्या हो गया 4710 762 और प्लेस वैलू की बात करें, तो 3, 15 18 15, 14 और 1 अब आप यहां पर क्लिरली देख सकते हैं, C के लिए कोड यहां पर दिया गया था 3 और यहां पर आपको मिल रहा है 4, A के लिए कोड दिया गया था 1, यहां पर मिल रहा है आपको 2, अब यहां पर और कोई आपको सिंगल डिजिट प्लेस वैलू वाला लेटर नहीं है तो करना क्या है, यहां पर आप क्लिरली देख पारें, अगर हम O की बात करें तो O के यहां पर जो प्लेस वैलू है उनमें डिजिट क्या का मिल रहा है, यह 5 और 1 दोनों का हम सम करेंगे, तो क्या हो जाएगा 6 हो जाएगा, और उसमें प्लस 1 करेंगे, तो क्या हो जाएगा 7 आर के अगर हम प्लेस वैलू की बात करें तो 8 हो रहे, 9 दोनों का हम सम करेंगे, तो 9 आगया और उसमें एक जोड़ देंगे तो क्या मिल जाएगा 10 अगेन यहाँ पे O में डिजिट्स क्या मिल रही 5 और 6 प्लस 1 हम कर देंगे तो क्या मिल जाएगा 7 N की place value की बात करें तो 14, 1 और 4 को हम add करेंगे तो 5 प्लस 1 कर देंगे तो 6 यानि कि यहाँ पे क्या हो रहा है sum of the digits of place value हो रहा है उसके बाद आपको क्या कर देना है उसमें एक जोड़ देना है active की बात करें तो एक की place value होती है एक तो एक में एक जोड़ोगे तो मिल जाएगा 2 जो कि आपको 4 options पे दिया है C की place value होती है 3 एक जोड़ोगे तो मिलेगा आपको 4 यानि कि आपको option number B cancel यहाँ पे कर लेना है T की बात करें तो 2 और 0 मिलेगा कितना 2 एक जोड़ोगे तो 3 यानि कि यह option भी आपका क्या हो गया cancel हो गया next अगर हम बात करें आई तो आई का क्या होता है नव नव में जोड़ोगे तो 10 यानि कि option number D आपकर क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा दिये गए question के लिए clear बढ़ते हैं लोग यहाँ पे अगले प्रश्न की और अगले अगर हम यहाँ पे question की बात करें तो work देखके ही answer आप निकाल सकते हैं मुझे इसमें आपको कुछ भी बताने क्यों शक्ता नहीं है क्यों निकाल सकते हो भाई मैंने कहा ना अगर आपको place value याद होगे तो clearly देख सकते हो डबलू की place value होती है 23 यहां पको लिखा हुआ मिल रहा है जाने की place value के multiple भी आपके options हो सकते है clear तो जो भी यहां में आपको various logics मैं बताते चल रहा हूँ question by question आपको उसको भी क्या करते चलना है note करते चलना है और यहां पकर मैं बात करूँ पूछा गया है tired के लिए तो अच्छा tired के लिए दिया गया, कूछा गया आपको ही अईड ऑप के लिए तो tired में भी आप इसको verify कर सकते है अपको आपको मिल रहा है 40 उसके बाद आई की place value 9 तो मिल रहा है ठार आर की place value ड़ार तो मिल रहा है ठारतिस ऐ की place value तो मिल रहा है दस और d की place value 4 तो मिल रहा है आपको 8 पूचा है डौ बर्ट के लिट सबसे पहले हो जायेगा 2 फिर हो जाएगा 8 फिर हो जाएगा 30 फिर हो जाएगा 32 फिर हो जाएगा 40 कि इस बी हाप option में अगर यह आपको दिखाई दे तो वह ही क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा सबसे पहले दो आठ तीस दो आठ तीस बत्तिस चालिस यानि कि आप देख सकते हैं option number B चले बढ़ते हम लोग अगले question क्यों अब ध्यान देना है यहाँ आपको कुछ चीजे note कर लेना है जब कभी भी इस प्रकार से आपको दिये गए words के लिए code दो अंकों में तीन अंकों में इस प्रकार से आपको दिखाई दे तो वहाँ पे कुछ logic साब के लगे हुए हो सकते हैं उसके बारे में लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे तो first of all क्या करोगे आप first of all आपको क्या करना है उसके बारे में लोग बात करेंगे तो 4, 18, 5, 1, 11 और जो भी मैं यहाँ पे logic साब लोगों को बता रहा हूँ वो आपका जरूरी नहीं की दिये गए letters के लिए ही हो जितने भी मैं प्रकार के logic की बात करूँगा तो वो opposite letters के लिए भी हो सकते हैं तो चलिए सबसे पहले आप क्या करोगे यहाँ पे सबसे पहले आप करोगे sum of the place value सबसे पहले आपको logic क्या चेक कर लेना है sum of the place value लेक लो sum of the place value of letters यानि कि अक्षरों के इस्थानी मान का योग सबसे पहले आप क्या चेक करोगे अक्षरों के इस्थानी मान का योग इसके बात second आपको क्या चेक कर लेना है sum of the digits of place value place value of letters या फिर given letters यानि कि दिये गए अक्षरों के इस्थानी मान के अंकों का योग दिये गए अक्षरों के इस्थानी मान के अंकों का योग और यह आप कैसे चेक करोगे either as whole or in unit digit अब इसका मतलब क्या हुआ इसको भी मैं आप समझा दे रहा हूँ देखो चार यह हो गया चार अठारा जोड़ोगे यहाँ पर मैं digits की बात करो तो अठारा नहीं जोड़ना है आपको दोनों तरीके में बताऊंगा दोनों तरीके से जो result है वो भी आपका सेम आने वाला है अगर आप इसको अठारा जोड़ लेते हो तो देखो अगर दस दस में one और zero को मिलाओगे फिर से एक हो गया और उसके बाद यहाँ पर दो और तीन पांच फिर भी आपको क्या मिलेगा पांच मिलेगा तब कैसे भी इसको करोगे आपको यहाँ को आंसर क्या मिलेगा सेम मिलेगा तो यह हो गया कब हम जब यूनित vi की बात करेंगे और जब हम ऐसा होल की बात करेंगे तो उसमें आपको क्या आंसर आने वारे देख लेते हैं 4 1 5 8 5 13 13 5 18 18 19 19 19 22 से 30 जब इसको सम अफ डिजिट क्या करते हैं रोल करते हमें मिलता 30 और जब हम क्या करते हैं यूनिट में करते हैं तो कैसे भी आपको यहां पर पूचा जाए आप क्या कर लेंगे लॉजिक पाइंट कर लेंगे इसके अलावा अगर हम बात करें तो क्या हो सकता है है आपका अगर हम बात करें तो जितने भी number of letters है अगला आप लोग यहाँ पर logic note करके लिखोगे number of letters यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूं झाल यहाँ यहाँ लिख रहा हूं number of letters यह बहुत ही important role play करने वाला है आपका इस particular हम बात करें टाइप of question की यानि की numerical coding की number of letters कहने का ताथ पर क्या है यहां पर number of letters जितने दिये गए उसका multiple हो सकता है सब की place value को जोड़ने के बाद जो आपको value मिले कि उसमें से number of letter को घटाया जा सकता है यह हम बात करें number of letter जितने होंगे उसका उस particular number का square हो सकता है या उस particular number का square करने के बाद जितने number of letter से उसको घटाया या जोड़ा जा सकता है clear तो various type के logics यहां पर आपको देखने को मिलेंगे number of letter से related clear है तो चलिए हम इस particular question की बात कर लेते हैं यानि कि अगर हम बात कर यहां पर अक्षरों की संख्या की तो यह बहुत ही 20 तो अगर हम बात करें यहां पर सबसे पहले मैंने का जो हमारा प्रोच होगा वो क्या होगा sum of place value लेकिन जैसे कि आप यहां पर आर की place value देखर पार 18 और जैसे यहां पर किसी भी आप element की place value को जब इसके साथ में add करोगी तो already आपके जो value हो जाएगी 20 से जादा हो जाएगी clear तो यहां पर place value का तो आपका logic नहीं लग रहा है हमने क्या किया sum of digits of place value करके देखा as whole तो हमें number मिलना था 23 अच्छा हो सकता था यह एक आपका logic हो सकता था कैसे हो सकता था जब हमने sum का योग किया तो हमें 23 और अगर इसमें से हम क्या करें number of अगर हम यहां पर consonants घटा दे यानि कि DR और M number of consonants घटा दे तो हमें क्या मिल जाएगा 20 मिल जाएगा तो यह एक logic हो सकता है क्या हो सकता है यह logic हो सकता है लेकिन यह applicable कहा होना चाहिए admire के भी होना क्योंकि digits का sum करें तो चार एक पांच एक छे ती नौन और ठारा एक उननीस और आट सत्ताइस और पांच 32 अब 32 में अगर हम यहां पर number of consonants घटा है तो D है M है R तीन है यानि कि यहां को number क्या मिल रहा है 29 मिल रहा है अगर यहां पर हमको number 29 दिया होता है तो हम क्या करते फि तो अगर मैं बात करूँ यहां पर अगला हम लोगोंने क्या सिखा था number of letters number of letters कि अगर हम बात हिए तो number of letters कितने है 5 पांच का अगर मैं square करूँ तो आपको value क्या मिलेगी 25 और minus क्या कर देना है अपने को number of letters क्या मिल जाएगा 20 कैसे भी बने अपने को number बनाना है और फिर क् दिये गया word के लिए यानि कि जो दूसरा आपके यहां पर दिया गया word है उसके लिए हम क्या करना है सेम लोजिक अप्लाई करके देखना है कि क्या वो number बन रहा है या नहीं बन रहा है number of letters कितने है 6 6 का square करोगे 36 minus 6 कितना है 36 या यूं कह सकते हो कि जितने number of letters है उससे एक कम करके क्या कर देना है number of letters में multiply कर देना है तो पूछा किसके लिए गया है पूछा आप से गया है destiny के लिए destiny में number of letters कितने है 7 7 का square करोगे तो 49 minus 7 कर दो कि दूबह 40 option number B तो I hope कि यहां पर आप various logics के साथ में familiar होते हुए चल रहे हैं अभी यहां पर हम लोग exam में पूछेंगे प्रस्नों की भी बात करेंगे clear तो वहां पर भी आप इन logics के साथ में अगर familiar नहीं है तो portion बना पाना आपके लिए कापी मुश्किल होने वाला है चलिए बात कर ले अगया 2951 अपरोच की बात करें तो प्लेस वेली होगी बारा एक सोला बीस पंद्रा सोला सबसे पहले क्या करते थे हैं लोग समाओ प्लेस वेली तो बारा एक तेरा तेरा और सोला करोगे तो 29 देखो ध्यान दो यहां पर जैसे ही 29 दिखा यहां पे आपको 29 दिख रहा है अ चीज़ने के पंद्रा और सोला करोगे तो 31 और 20 जोड़ोगे तो 51 यानि कि फ़र्स्टाफ का सम यह दो हो गया और सेकंड आफ पसम यह दो हो गया अच्छा नेक्स में हम क्या कर लेते हैं चेक कर लेते हैं मोबाइल में नमबर अप्लैस कितने है छे एन की प्लेस वैली ते पर्स्ट हाफ के अगर हम बात करें तो 19, 19 और 5, 24, 24 और 8, 32, 10, 42, 42, दो विकल्पों में दिया गया है, सेकंड की बात करें तो 22, 25, 27, 27, 27 और 8 की बात करें तो 35, 27, 35, 45, यहनि कि option number C, clear, फर्स्ट हाफ का आपको यहाँ पर अलग code दिया गया था, सेकंड हाफ का आपको code अलग बात कर लेते हैं, next question की, next question की बात करें तो Sam 1 plus to 30, Sam 1 plus to क्या दिया गया है, 30 दिया गया है, first of all हमनों क्या करेंगे, sum of place value, 19, 21, 23, 33, 33 में अगर हम क्या करेंगे, number of letters को minus करेंगे, तो कितना मिल जाएगा, 30, अगले में चेक करते हैं, रीता, यानि कि अगर हम बात करें यहाँ पर, R, I, T, A, place value की बात करें, तो 18, 9, 20, और 1, तो 20, 20, 40, और 8, 48, 48, 48 में हम अगर 4 minus करेंगे, तो कितना मिल जाएगा, 44, जो कि आपका option number C में दिया गया है, clear, चलिए, बात कर लेते हैं, लोग अगले question की, जब आप logics के साथ में familiar होंगे, जब आप place value, लिखने की, आपक सकता नहीं होगी, जब आप mind में क्या कर पाएंगे, calculate कर पाएंगे, तो आप इस तरीके के questions को orally हल करने वाले हो, हलाकि हम exam में पूछे के प्रश्णों की भी यहां पर चर्चा करेंगे, चले, बात कर लेते हम यहां पर अगले question की, अगले question में आपको दिया गया है potato, potato is written as 31, यहां के हम क्या करेंगे, प्लेस वैलू की बात करेंगे, तो 16, 15, 20, 1, 20 और 15, सबसे पहले क्या करना था, sum of place value आपको पता है, place value करोगे, तो 20 इस ओलेडी आपको 40 क्या रिखाई ज़रहा है, जाधा दिखाई ज़रहा है, फिर हम क्या करेंगे, sum of the digits of place value की बात करेंगे, तो 6, 7, 7, 8, 8, 5, 12, 8, 5, 13, 13, 15, 15, 16, 16, 18, 18, 19, 5, तेज़, अच्छा चलो, 19, 5 अपने को कितना मिल गया, सुरी, 24, यहां पर बात के लिए, 19, 5, 24 मिल गया, और, उसके बाद अगर हम यहां पर number of letters को भी जोडते हैं, यहां कि 6 letters को भी जोडते हैं, तो यहां के हमको 31 नहीं मिल रहा है, यहां फिर हो सकता था कि जितने number of letters है, उससे एक ज़्यादा जोड़ना है, यहां कि हमें क्या करना है, sum of digits का लेना है, तो 6, 7, 8, 5, 13, 2, 15, 16, 2, 18, 5, 23, 24, और number of letters है, 6 तो उससे एक ज़्यादा जोड़ने, 7 जोड़ने, तो कितना मिल जाए, 30 मिल जाए, तो हमें चेक करना है, क्या अगले दिये गए, वर्ड भी यह logic applicable हो रहा है कि नहीं हो रहा है, सब का अगर हम digits का sum करें, तो 9, 1, 10, 3, 13, 8, 21, 25, 27, 28, 25, 33, 34, और 2, और लेड़ी यह क्या हो गया, जादा हो गया किससे, 30 से, यानि कि अब हम यहाँ किसी और logic की बात करेंगे, यह logic यहाँ पे हमको लगता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, clear, चलो, अगर यहाँ के हम बात करें, 31, देखो, 15, 15, 30, 31, यानि कि हम vowel और consonant की बात करें, जैसे कि हम लोग और और consonant के बारे में डिसकस कर चुके हैं, जब हम लोग बात कर रहे थे किसकी, अलफाबेटिकल कोडिंग की, और अभी जिन लोगों ने भी रिसेंट में पास तारीक को एक्जाम दिया है, तो वहाँ पे भी vowel और consonant से रिलेटेड आपको कोडिंग, डिकोडिंग का question देखने को मिल जाएगा, क्लियर, चलिए, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, question की, चलिए, तो यहाँ पे आपका जो logic है, क्या है केवल वावल की place value का सम हो रहा है, स्कूल की बात के रहे हैं, तो 15 और 35 और पूछा किसके लिए गया है, पूछा गया है replace के लिए तो 5, 1, 6 और 3, sorry 6 और 5, 11, option number D, place value का difference, यह logic भी लगता हुआ दिखाई देगा, चलिए, बात कर लेते देखों, मैंने कहा था, exam में पूछे के प्रस्णों पे भी हम लोग क्या करेंगे, discussion करेंगे, तो यह आपके exam में पूछा गया प्रस्ण है, यहां का हम क्या करेंगे, logic पे बात करेंगे, कि logic जो आपका लगा, यानि कि अभी तक जो चीज़े हम लोगों ने सिखी, क्या उसके माध्यम से हम दिएगे, प्रस्ण का logic, question को हल कर पाएंगे, क्या हम logic find कर पाएंगे, या नहीं, चलिए, बात कर लेते हैं यहां पर सबसे पहले, liability की, word दिया गया है, liability, और इसके लिए जो code दिया गया है, वो दिया गया है, 9507, 59513, 59513, अच्छा, अगर यहां पर हम number of letters देखें तो, तीन, तीन, छे, तीन, नौ, और अगर हम यहां पर अंकों की संक्या देखें तो, चार, चार, आठ और एक, नौ, यानि कि जितने यहां पर आपके number of letters है, उतने यहां पर अंक दिये गए, अभर हम यहां पर बात करें किसकी, logic की, कि हम L को यहां पर अगर हम बात करें, ते 43 गहां को किया है नो प्षाइब यहां पूच किसकेलिए ग्या है पूचा पूचा किसे के लिए भी लिए अब हम क्या तरते है वही गलती जो देखा बलती क्या जैसे ही को शिन देखा लग गए 12 लगाने इत ती देर से लॉजिक लगाते चले आ रहे थे चले आ रहे थे और लॉजिक करने का प्रयास फिर से हम सुरू कर देते हैं तो मैंने कहा कि अपरोज क्या होना चीए सबसे पहले यह हमें देखना है कि जो आपके दो given words है उनके letters को यूज़ करके तीसरा word form दिया जा सकता है या नहीं और अगर हम बात करें यहां पर word pictorial की तो पी आपको मिल रहा है प्रॉक्टर में आई मिल जा रहा है आपको लाइबिल्टी से सी मिल जा रहा है आपको प्रॉक्टर से टी मिल जा रहा है आपको दोनों से ओ भी मिल जा रहा है आपके सारे के सारे element यहां पर मौझूद है किसके element word liability और प्रॉक्टर से लिए गए element यहां तो कोई भी अलग से element बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है दूसरी चीज़ हमने क्या find कर ली L के सामने यहां भी 9 फिर उसके बाद हम बात करें C की तो C यहां चौथा element है और यहां चौथा element क्या दिखाई दे रहा है टू दिखाई दे रहा है जो कि आपके केवल और केवल एक option में बनता हुआ दिखाई दे रहा है 852 बागी के elements को भी आप verify कर सकते हो टी की बात करें टी यहां second last second last आपको क की अपको च्यों दिखाई दे रहा है four हो फिर हम बात करें यहां पर खैना कि remote last the element आपको डिखां दे रहा है six कौ alarma करेंगे किस्की आई कि की आई की आई के लिए already आपwww क्या लिख चुके हो 5 लिख चुके हो फिर अब बात साथ इसको verify भी कर सकते exam में verify मत करने लग जाना भाई ठीक है सीधे सीधे क्या करोगे जब बाकी विकल्प आपको नहीं दिखाई दिखाई रहे हैं तो जितने element मिलके उसी को आप अंसर मार करके आगे बढ़ेंगे चलिए एक और question जो कि आपके exam में पूछा गया है अगर हम इसकी बात करें तो बोला है in a certain code language semantic is coded as 14485293 चलिए लिखते हैं अगर हम इसके code की बात करें तो बोला है 14414485293 5293 चलिए अब पूछा किसके लिए यहां का code गया है practice के लिए पूछा गया है एक ही word given है और अगर हम बात करें अलग से element की तो अलग से element भी आपको मौझूद दिखाई दे रहा है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे place value लिखेंगे 19,5,4,1,14,20,9 और 3 3 के लिए यहां के आपको त्री दिखाई दे रहा है 9 के लिए यहां के आपको 9 दिखाई दे रहा है ज्या है टू और जिरो देखो के तो तो दिखाई दे रहा है 1 और 4 देखो कि तो 5 दिखाई दे रहा है 1 की जगे पिए आपको 8 दिखाई दे रहा है तो देखिए यहाँ पे भी हम logic की बात करें अगर हम 19 की बात करें तो 1 प्लस 9 करोगे तो कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा और 1 प्लस 0 करोगे तो कितना हो जाएगा यहां पर आपको one बनता हुआ दिखाई दे रहा है E के हम बात करें तो यहां पर five लिखा हुआ जबकि आपको four दिखाई दे रहा है तो ध्यान दीजे E क्या है एक Wowel है यहीं से आप इसको pick कर सकते ते E क्या है एक Wowel है और यहां पर अगर हम E के opposite letter की बात करें तो V, V की place value 22, 2 plus 2 करोगे तो 4, 2 plus 2 करोगे तो क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर M की place value मैंने गणबर लिख दी है, by mistake, यह हो जाएगा 13, चले, फिर उसके बाद अगर हम बात करें, यहाँ पर M के place value की, तो M की place value होती है, 13, 1 plus 3 करोगे तो यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, 4 मिल जाएगा, और A क्या है, एक वोवल है, और A का opposite letter होता है, Z, Z की place value कितनी होती है, 26, और 2 plus 6 करोगे तो क्या मिल जाएगा, 8 मिल जाएगा, again यहाँ पर N में 4 plus 1 करोगे तो 5, T में 2 plus 0 करोगे तो 2, और I क्या है, एक वोवल है, I का opposite होता है, R जिसकी place value होती है, 18 और 8 plus 1 करोगे तो 9 मिलेगा, इसलिए यहाँ पर I के सामने में भी आपको same number बनता हुआ दिखाई, दे रहा था, C की बात कर तो C की place value होती है, 3 जो कि आपको additive दिखाई दिरा है, अगर आपके logic की बात करोगे, यहाँ पे भी आपको vowel और consonant का logic लगता हो दिखाई दिरा है, यानि कि जो भी आपके consonant वाले elements है, उनकी place value का अपने को sum कर देना है, और जो आपके यहाँ पे vowels मौजूद है, उनके opposite letter की place value का अपने को क्या कर देना है, sum कर देना है, दोनों इत रिकार के logic के साथ में हम लोग क्या है, familiar है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें हैं, यहाँ पर practice में, P क्या है, आपका consonant है, R क्या है, C consonant, T consonant, C consonant, C consonant, तो C की जगे पे मिलेगा आपको 3, एक option cancel, T की जगे पे आपको मिलेगा 2, यानि कि, के वल और के वल, C की जगे पे मिलेगा आपको 3, और यहाँ पे मिल गया 2, दो options में आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है, फिर हम बात करेंगे यहाँ पे, C की तो फिर से आपको मिलेगा 3, यानि कि 2 के पहले फिर से आपको क्या मिलेगा 3, तो देखिए, 3, 3, उसके बाद यहाँ पे आप को मिला 2, यानि कि अभी भी यहाँ पे आप options को eliminate नहीं कर सकते, यानि कि यहाँ पे जखो 3, 2, 3, 8, 1, 9, और 6, 1, 7, a का पोजिट, z तो 8, i का पोजिट, r तो 9, और e का पोजिट, b तो 4, यानि कि 7, 9, 8, 3, 2, 9, 3, 4, तो देखो 7, 9, 8, 7, 9, 8, क्याँ और क्याँ यहाँ पे आ और अगर हम last से बात करें, तो भी आप इसको eliminate कर सकते थे, कैसे eliminate कर सकते थे, c यहाँ पे था आपका, t यहाँ पे था, उसके बाद आपको फिर से c बनता हुआ दिखाई दिया, और यहाँ पे जाके आपका option क्या होता, eliminate होता अगर आप a के लिए निकालते और उसके पहले अगर आप आते आर के लिए तो आठेक नौ, वो भी आपको यहाँ पे दोनों में common मनता हुआ दिखाई दे रहा है, clear, यानि कि आपको वावल की place value यहाँ पे क्या करनी परती है, वावल के opposite letter के digits का sum आपको करना परता, तब जाके आप options को eliminate कर पाते हैं, चलिए, बात कर ले पोस्टर के लिए आपको code दिया गया है, पूछा किसके लिए गया है, marriage के लिए, पोस्टर और यहाँ पे आपको कारवो, दो आपको शब्दो का code दिया गया है, अच्छा हम code की बात करें, तो यहाँ पे जितने letters हैं, उससे जादा digit की यहाँ पे आपको code बनते हुए हुए दिखा हुए, दिखा ही दे रहा है, हो नद टू स की जगे पर दिखाई दे रहा है, आपको 19, स की जगे पर दिखाई दे रहा है 20, прис FEMALE याद है, logic के साथ में family है, तो logic अब तक आपके दिमाग में meet कर गया होगा है, यहाँ पे क्या logic लग रहा है, यहाँ पे भी आपक वोवल है, वहाँ पे क्या किया गया है, उनके opposite letters की place value लिख दी गई है, जैसे कि O के opposite letter क्या होता है, L होता है और L की place value होती है 12, E का opposite letter V होता है, और V की place value होती है 22, बाकिया आप clearly देख सकते हैं, R की place value 18 as it is, T की place value 20 as it is S की place value 19 as it is और F की place value 6 as it is clear, पूछा किसके लिए गया है code, यहाँ पर भी देख सकते हो C के लिए 3 A का opposite Z 26 R के लिए 18 G के लिए 7 और O का opposite L तो उसके लिए 12, clear पूछा किसके लिए गया है marriage, तो M की place value कितनी होती है, 13 होती है या option cancel, A का opposite Z 26 दोनों options में दिया गया है 18, 18 और I का opposite R यानि कि 3 बार आपको क्या मिलेगा, 18 मिलेगा तो 3 बार 18 अगर हम बात करें तो आपको option number D में बनता हो दिखाई दे रहा है clear, उसके बाद अगर हम बात करें तो A का opposite Z 26 फिर हम बात करें तो G की place value 7 और E का opposite B यानि की 20, तो option number D क्या हो अगले अगर मैं यहां पर प्रश्म की बात करें तो पूछा है certain code language, topper is coded 66, तो topper के लिए code दिया गए 66, mark के लिए code दिया गए 61 और पूछा किसके लिए induce के लिए, करना क्या है अपने को, यहां पर mark में आपके number of letters कम है, तो हम mark के साथ में करेंगे, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, M, A, R, K clear, और mark के लिए code क्या दिया गया 61 दिया गया है, तो जैसा कि हमने कहा सबसे पहले हम क्या करेंगे sum of place value करेंगे, तो place value कि हम यहां पर बात करें, तो 13, 18, 11, इन सब का अगर हम sum करेंगे, तो 14, 14, 14, 8, 22, 10, 32, 42, 41, 43, यहां पे आपको कितना मिल रहा है, 43, यहां पे इन सब कस्सम आपको कितना मिल रहा है, 43, जबकि यहां पे आपको number क्या दिया गया है, 61, तो मैंने कहां जो भी logic हम लोग यहां पर apply करेंगे, वह आपका ना सिर्फ दिये गए letters की place value पे, but इनके विपरीत अक्षरों के स्थानिय मान पे भी, यानि कि अगर हम बात करें, तो इसके opposite letter की place value पे भी अपनी cable होता हुआ दिखाई, दे सकता है, तो यहां के मैं आपको कुछ approaches बता रहा हूँ, जिससे आप क्या कर सकते हैं, question को in short आप हल कर सकते हैं, अगर हम इसके opposite letter की place value की बात करें, तो n, z, i, p, place value की बात करें, तो 14, 26, 9, 16, इन सब का अगर आप sum करोगे, तो 14 और 26 होगे, 40, 49, 49, 49, plus 6 करोगे, तो 55, और 10 करोगे, तो 65, 65 में से अगर आप यहां के number of letters को minus करोगे, तो कितना मिल जाएगा, 61, यानि कि, आप क्या करेंगे, अक्षरों के इस्थानी मान का योग कर लेना है आपको, और उसके बाद उसमें से क्या कर लेना है, number of letters को minus कर लेना है, clear, तो यहां पे आपको मिल जाएगा, 61, अब जरूरी नहीं कि यह logic आपको यहां पे भी लगता हुआ दिखाई दे, लगत shortcut तरीके की बाद, जब कभी भी आप क्या करो, place value को, यानि कि दिये गए, जो भी word है, उनके letters की place value को आप sum कर लो, और इसके आसपास का number बनता हुआ नहीं दिखाई दे, तो उसके इसमें याप जितने number of letters है, कितने है, 4, हमें पता है, opposite letters की place value का sum कितना होता है, 27, 27 into क्या कर लेना है, पोर कर लेना है, तो 4, जूनी 8, 7, 4, 28, यानि कि 108 क्या जाएगा, इसका sum आजाएगा, और 108 में से अगर हम 43 को घटा लेते, तो भी हमें यही value मिलती, कैसे, यानि कि हमें क्या मिलता, 65 भी मिलता, देखो, 8 में से 3 जाता तो 5, और 10 में से 4 जाता तो 6, यानि कि अग value में से, जो भी आपने यहाँ पे जोड के value निकाली, उसको subscribe करते तो भी आपका same यहाँ पे number आपको मिलने वाला है, clear, अब यह मिल गा 65, यहाँ से हमने number of letter घटा दिये, तो मिल गा 61, माल लो दिया होता, यहाँ पे हमें number 64, तब हम क्या करते हैं, तो हो सकता था, जो हमारा value आया, उसमें से हम number of vowels को minus कर दें, यहाँ अगर दिया हो था 62, तो number of consonants को minus कर दें, इसी तरीके से addition के लिए भी logic दिया हुआ हो सकता था, clear, तो यहाँ पे various तरीके के logic आपके दिये हुए हो सकते हैं, अब हम बात करेंगे किसके लिए, topper के लिए, तो topper के लिए क्या करू पोजिट भी तो, 22 और आर का पोजिट आई तो, 9, सब का सम करेंगे, 12 और 7, 19, 19 और 11, 30, 30 और 11, 41, 41 में हम जोड़ेंगे कितना, 9 तो 50 और 22 जोड़ेंगे तो 72, 72 में अगर हम यहाँ पे number of letter जैने कि 6 माइनिस करते हैं, तो हमको क्या मिल जाता है, 66 जैने कि यह logic हमको यहाँ पर भी valid होता हूँ दिखाई दे रहा है, अब हम बात करेंगे induce कि, induce कि अगर हम यहाँ पे letters की place value की बात करें, सारी, इनके opposite letter की place value की बात करें, तो I ka opposite कितना होता है, R, R की place value कितनी होती, 18, N का opposite होता है, MM कि place value होती है, 13, D ka opposite W तो कितना हो जाएगा, 23, U ka opposite F तो कितना हो जा 30 और 40 जोड़ोगे तो कितना होगे 70 70 और 20 जोड़ोगे तो कितना होगे 90 96, 96, 106 106 में आप क्या करोगे यहाँ पे number of letters घटा दोगे 6 number of letters है तो कितना मिलेगा 100 यानि कि option number B क्या हो जाएगा आपका सही विकल्प हो जाएगा दिये गए प्रश्न के लिए clear? बात कर लेता हम लोगे आपके अगले प्रश्न की अगला question भी आपके exam में पूछा गया question है clear? तो यहाँ पे हम बात करेंगे lock दिया गया है lock तो L के अगर हम बात करें हैं आपके L O C K और code के अगर हम बात करें तो बारा बारा तीन ग्यारा क्यों मैंने इसको बारा बारा तीन ग्यारा का? क्यों मैंने इसको 1,2,1,2,3,11 नहीं का? क्योंकि भाई place value अगर आपके दिमाग में जब छब चुकी है तो ध्यान दो और इन logics के साथ में हम questions को बनाते चले आ रहे हैं 11 यहां पर as it is लिखा हुआ है 3 यहां पर as it is लिखा हुआ है क्योंकि यह दोनों क्या है? consonant है यहां पर 12 as it is लिखा हुआ है क्योंकि यह भी क्या है? consonant है ओ की बात करें तो ओ का opposite होता है L, O क्या है? vowel है और vowel के लिए opposite letter की place value as it is और इसी बिल्कुल लॉजिक पर भी हमने question क्या किया ओलडी solve क्या हुआ है तो की के लिए भी यहां को code दिया गया तो के का code क्या हो जाएगा 11 E का opposite letter V तो उसके लिए code क्या हो जाएगा 25 और Y के लिए ओलडी आपको दिया गया उसकी place value 25 पूछा किसके लिए गया है डियर के लिए तो D का क्या हो जाएगा place value 4 E का opposite letter V तो यानि की 22 A का opposite letter Z यानि की 26 तो 22 24 बाइस 26 option number A और R की place value 18 clear I hope कि यहां पे आपको logic समझ में आ रहा है questions अभी आप से क्या होंगे आसानी से बनने वाले हैं अगर आप इस प्रकार के logic के साथ में family year हो तो किसी भी particular exam फिर चाहे हो आप व्यापम की बात करते हैं या बहुत सारे बच्चों के comment आए कि क्या सरी है हमारा PSC के लिए कहीं न कहीं beneficial होने वाला है कि नहीं होने वाला है तो बिल्कुल beneficial होने वाला देखो अगर मैं बात को मैंने कहा था initially ही आप से की जिस भी topic को हम पढ़ रहे हैं तो फिर exam कोई भी हो अगर वो topic हमने proper तरीके से पढ़ा हुआ है तो obvious सी बात है अगर exam उस topic से related questions पूछे जा रहे तो हमसे बनने चाहिए ठीक है ना चले बात कर लें था हम लोग यहां पर अगले question की अगले अगर मैं यहां पर question की बात करूं तो बोला गया है in a certain code language banker in a certain code language banker is coded as 57 चलो देखते हैं B A N K E R बात करंगे place value की पहला प्रोज क्या होगा हमारा sum of place value B की place value 2 A की 1 N की 14 K की 11 E की 5 और R की 18 अच्छा span के लिए भी दिया हुआ था तो ऐसे cases में आप क्या करोगे छोटे word को पहले pick करोगे क्योंकि वहां से हमें क्या होगा calculation कम करने पहले पढ़े और span के लिए code क्या दिया गया 54 दिया गया है चलो सबसे पहले हम लों क्या करेंगे sum of place value 19 16 14 14 और 16 को जोड़ोगे 30 30 20 कितना हो जाएगा 50 50 के बाद number of letters कितने है चार यानि कि कैसे मिले हमको 54 यहां कर अगर हम बात करें तो दो एक तीन 14 तीन 17 17 17 5 22 28 40 और 11 51 नमबर of letters की बात करें तो छे मिले हमको कितना 57 यानि कि क्या करना था हमको sum of place value कर लेना था और उसके बाद जितने number of letters हमको क्या कर देना था उस value में add कर देना था पूछा किसके लिए गया है प्रैंक के लिए पूछा गया है तो 16 18 14 11 14 और 16 कितना होगी आपका 30 30 और 18 कितना होगी आपका 48 48 और यहां पर बात के रहे पचास और दस साथ साथ के बाद यहां पर नमबर प्रैटर पांच है तो क्या हो जाएगा 65 यानि की option number B clear चले बात कर ले था हम लोग यहां पर अगले अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूंद दिया गया है in a certain code language M A C H I N E machine 5861944 5861944 place value की बात करें तो 13 13 8 9 14 और 5 अगें यहां पर बात करें दो A के लिए 8 C के लिए 6 H के लिए 1 I के लिए 9 N के लिए 4 E के लिए 4 तो अगर हम यहां पर बात करें इनके opposite letter की place value क्या ऐसा question भी हम लोगों ने अभी-भी बनाए है E के opposite letter की बात करें तो V और उसकी place value कितनी होती है 22 N के opposite letter की बात करें तो M place value कितनी होती है 13 I के opposite letter की बात करें तो R place value कितनी होती है 18 H के opposite letter की बात करें तो S place value कितनी होती है 19 C के opposite letter की बात करें तो X place value कितनी होती है 24 A के opposite letter की बात करें तो Z place value कितनी होती है 26 N के opposite letter की बात करें तो N place value कितनी होती है 24 1 प्लस 4 करोगे क्या मिल जाएगा 5 2 प्लस 6 करोगे क्या मिल जाएगा 8 2 प्लस 4 करोगे क्या मिल जाएगा 6 1 प्लस 9 करोगे क्या मिल जाएगा 10 फिर 10 में 1 प्लस 0 करोगे तो क्या मिल जाएगा 1 1 प्लस 8 करोगे क्या मिल जाएगा 9 one plus three करोगे क्या मिल जाएगा four two plus two करोगे क्या मिल जाएगा four यानि कि यहाँ पर हम बात करें तो कोई vowel consonant नहीं जो भी आपके दिये गए letters है यानि कि word में जो भी आपके यहाँ पर letters है उनके opposite letter letter की place value की digits का हमको क्या कर लेना था सम कर लेना था और उसी को हमने क्या कर दिया जब्लिया पे रख दिया है पूछा किसके लिए गया है स्टोक के लिए पूछा गया है एस का opposite होता है एच ह की place value होती आठ ऑप्शन नमबर one cancel option नमबर two cancel टी का opposite होता है जी केवल और केवल option नमबर डी में आपको 7 दिखाए दे रहा है जी की place value होती है 7 बात करेंगे हम लोग यहाँ पर अगले question की अगले दी में question की बात करूं तो बोला है send is coded as 168 s e n d send के लिए code क्या जिया गया है 168 place value की बात करें 19 5 14 और 4 अच्छा पर्स के लिए पूछा है चलिए तो सबसे पहले क्या था हमारा approach हमें क्या करना था सबसे पहले sum of place value sum of place value की बात करें तो 14 4 18 5 23 9 32 42 42 यह तो हो गई बात इसके sum of digit की यहाँ पर नंबर आपको काफी ज्यादा दिखाई देर अच्छा मापोजिट लेटर की अगर बात करें तो यहां पर बात करें तो बाइस आठ तीस तीस और यहां पर आपको नंबर मिल ला है 66 और यहां पर given value 168 तो 168 क्या इसका मृल्टिपल है इसका अगर मृल्टिपल करके देखें या क्या इसका इसका मृल्टिपल करके देखें या इनके digits के सम का इनन सब्सक्राइब आत करेंगacak फिर्टिट वर्यटाइब 003 इसको एट बनाने के लिए हमें क्या करना था 3 से multiply करना था इसको एड़ बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा फोर से multiple करना पड़ेगा से multiply करके देखें तो 4 फोर्जा 16 और two for eight यानि कि यहां पे अगर हम देखें तो सम ऑफ प्लेस मैल्यू multiplied by four तो ज़रूरी है कि four से किये या क्यों four से किये तो यहां पे बात आपको यह भी ध्यान दे लेनी है कि यहां पे number of letters कितने हैं चार और सेम आपके logic पर based question आपसे पूछा गया है जैसे कि मैं बार बार पास सारी को जो आपकी परिक्षा हुई उसके बारे मैं सब्सक्राइब करें अगर वो option मिलता है तो हम उस option के साथ जाएंगे अगर वो option नहीं मिलता है तो हम क्या करें कि sum of place value को 5 से multiply करके देखेंगे और वो option मिलता है तो हम उसके साथ जाएंगे clear place value की बात करें तो 16 21 18 19 पांच 19 और 21 कितना हो गया 40 हो गया 40 और 18 पांच तेज़ यानिकि 63 हो गया तिरसाट और 69 10 79 79 को अगर हम 4 से multiply करें तो 946 होता है unit is it कहीं भी 6 नहीं दिखाई दे रहा है 9 को अगर हम 5 से multiply करें तो यहां पर आपको सभी option के लाक्ष्ट फाइल मिल रहा है ठीक है ना यहांने कि साथ पर्षे 35 तीन सो पचास और नव पर्षे पैतालिस तीन सो पंचानवी option नंबर सी क्या हो जाएगा आपका राइट अंसर हो जाएगा दिए गया question के लिए clear चलिए बात कर लेते हैं यहां पर अगले प्रश्नकी अगले दी मैं यहां पर प्रश्नकी बात करूं तो बोला गया है इन certain code language gather is written as 107 चलिए और honor is written as 74 पूछा किसके लिए heaven के लिए है तो सबसे पहले क्या करना आपने को दिया गया word लिखना है जी ए टी एच ए आर गैदर की बात करें तो लिखा है 107 place value की बात करें तो 7 प्लस one twenty eight one और यहां पर five और चलिए सबसे पहले हमारा अप्रोच क्या होगा sum of place value नहीं मिलता है तो हम अपूजिट लेटर की भी बात करेंगे यहां पर साथ एक आठ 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 सूला 5 21 21 21 और बीस 41 और आठ 49 10 59 अफै क्लियर क्लियर आप यहां पदा है 9 में उनिटीट 7 कम मिलेगी 3 से मुल्डिप्लाइए करेंगे लेकि नंबर का होटाएगा 107 से ज्यादा हो जायाएगा तो हम इसके अप्रोच लेटर की प्लेस वेल्यू के संदिख करेंगे और उसक इसेने number of letters हैं उसका multiply 27 से करना और उसमें से इसको घटा देना है तो number of letter है 6 27 का multiply 6 में करोगे तो 6 दूनी बारा साथ शंग बाया लिशा निकि 162 माइनस करोगे 59 दूबारा में सनौ गया 3 और यहां पर पांच में से पांच गया 0 और एक 103 अब 103 के आज पास आपको 107 दिखाई दे रहा है अब हम क्या करेंगे आपे number of letters की बात करेंगे तो 6 है तो ज्यादा है अब हम vowel और consonant की बात कर लेते हैं एक 103 में हम अगर vowel देखें तो दो है तो 105 हो रहा है और consonant देखें तो 4 है यानि कि प्लस हम कर लेंगे number of consonant हमें मिल जाएगा 107 सेम हम logic किसके applicable करेंगे honor पर दिएगे word honor को अगर हम honor के opposite letter की place value की बात करेंगे तो H का opposite हो जाएगा S, O का opposite हो जाएगा L, N का opposite हो जाएगा M, O का opposite हो जाएगा L, U का opposite हो जाएगा F, और R का opposite हो जाएगा I इन सब का अपने को क्या कर लेना है Sum कर लेना है तो 12 और 13 कितना हो गया 25, 25 और 6 कितना हो गया 31, 31 और 19 कितना हो गया 50, 50 और 12 हो गया 62, 62 और 9 हो गया 71 कि अगर हम बात करें तो यहाँ पर number of हमको क्या करना था Consonant, तो number of consonant 1, 2 और 3 तो 71 प्लस 3 करेंगे तो कितना मिल जाएगा हमको 74 जो कि आपको ओनर के लिए कोड लिखा हुआ दिखाई दे रहा है यानि कि लॉजिक बिल्कुल क्लियर है क्या कर लेना आपने को सबसे पहले हमने का sum of place value करेंगे सीधा-सीधा नहीं बन रहा है तो अपोजिट लेटर के देख लेंगे तो अपोजिट लेटर का जब हमने क्या कि sum of place value कि और उसके बाद दिये के वर्ड में जितने भी इसको हमने क्या कर दिया तो हमें यहाँ पे गिवन जो यहाँ प्यावता नंबर वो मिल गया पूछा किसके लिए है है तो हैवन के अगर हम बात करें पोजिट ल के इस विप्याओ जाएगा एफ जाएगी पांच और ब्यस हो जाएगा वी फ्लिए हो जाएगी 22 अन पनुजेम यहाँ जाई की दय की क्सवीं हो गया आपका 35 35 हो गया आपका 40 40 और 20 हो गया 60 60 हो गया 8081 और 20 हो गया 101 और 6 107 एक सो साथ में हम यहां पर नमबर ऑफ कॉंसोनेंट की बात करें तो एक दो तीन 110 यानि की option नमबर क्लियर लॉजिक की बात करें तो क्या था लॉजिक आपका दिये के वर्ड में जो भी आपके letters हों के opposite letters आपको लिखने थे सब की place value का आपको क्या कर लेना था sum कर लेना था और उसके बाद दिये के word में जितने भी consonants हैं उसको आपको क्या कर देना था add कर देना था clear तो यह तो हो गई बात किसकी आपके numerical coding की अब इसके बाद हम लोग यहाँ पर discuss करेंगे करेंगे substitutional coding clear चलिए substitutional coding की अगर मैं बात करूं तो मैंने कहा था आप इस प्रकार के प्रश्न के साथ में क्या है familiar है लेकिन कहीं कहीं नाम से थोड़ा सा आपको confusion हो रहा था clear यह तो आपका coded form है इसको भी हम लोग discuss करेंगे coded form या फिर Chinese coding लेकिन इससे पहले नों डिस्कास करेंगे substitutional कोडिंग चलिए substitutional अगर मैं कोडिंग की बात करो तो यहां पर भी है बहुत सारे आपके अभी doubts clear होने वाले हैं जिन लोगों ने पढ़ा रखा है उनके यहां पर बहुत सारे doubts clear होने वाले कैसे होने सबसे पहले यहां पर दिया गया है एक्जाम में जब हम इस प्रकार का प्रश्न दिखाई देता है तो लग जाते हैं सिद्दत के साथ पढ़नेंगे तो बहुत यह फिर लिखा हुआ हो सकता था यदि हरे को पीला कहा जा इस प्रकार से उचा जा सकता है यह लोग को ब्लू कहा जाता है ब्लू को क्या कहा जाता है और ब्लैक को क्या कहा जाता है ब्राउन कहा जाता है ब्राउन को क्या कहा जाता है वाइट कहा जाता है तो निमनलिखित म अब में पता है पत्ती का रंग क्या होगा तो जब यह आपको इस प्रकार का प्रश्म दिखाई दे यहां पर दो इंपॉर्टेंट चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है वो क्या है देखो कॉल्ड और मिन्स इसके बारे हम लोग बात करेंगे या फिर कॉल्ड की जगे पर आपको कई बार लिखा हुआ मिलेगा रिटेन एज कि हिंदी की बात करें तो यहां पर आपको लिखा हुआ मिलेगा कहा जाता है मिन्स का यहां पर आपको लिखा हुआ मिलेगा का मतलब दोनों में क्या डिफ्रेंस है इसके बारे में यहां पर बात करेंगे तो जब कभी आपको इस प्रकार का प्रश्न मिले यानि कि फर्स्ट टाइप पर कोशन मिले आपको कुछ दिमाओं नहीं लगाना है जितना दिया है पहले उसको समझिए तो अगर हम हम बात करें यहां पे color of leaf की तो color of leaf क्या होता है ग्रीन होता है तो अगर हम बात करें यहां पे green को क्या कहा जाता है सबसे पहले बात करें तो green को क्या कहा जाता है यलो कहा जाता है तो नघए और तर्न सब्Мыल रहे यानिकि पूछा रंघ क्या वोगा उने होगा हम क्या नहीं हो दूब आ हो इसलिए यहां पर पत्ती का रंग क्या हो जाएगा यलो हो जाएगा बात कर लेते हैं लोग यहां पर अगले question की बहुत सारे आपके doubts clear होने वाले हैं चला बुला है black means pink pink means blue blue means white white means yellow and yellow means brown which of the following would be the color of sky sky का रंग पूछा है ठीक है हिंदी की हम बात करें तो बोला है यदि काले का अर्थ गुलाबी देखो काले का अर्थ या फिर का मतलब ज्यांदे न इस particular word तो बोला है काले का अर्थ गुलाबी गुलाबी का अर्थ नीला नीले का अर्थ सफेद सफेद का अर्थ पीला और पीले का अर्थ भूरा है तो निम लिखित में कौन सा रंग आकास का होगा तो हमें पता है स्काई का कलर क्या होता है ब्लू होता है इसकाई का कलर क्या होता है ब्लू होता है आप में से बहुत सारे बच्चों ने अंसर निकाल भी लिया होगा यानि कि अगर हम बात करें ब्लू की तो बहुत सारे बच्चों ने अंसर निकाल लिया होगा सफेद यानि क इंग्लिश की हम बात करें तो वाइट और जितने भी लोगों का अंसर वाइट आया सभी लोग यहां भी क्या है गलत है क्यों गलत है ध्यान दीजिए प्रिवेस अगर हम यहां पर कोश्चन की बात करें तो बोल रहा था ग्रीन को यलो कहा जाता है ठीक है लेकिन यहां पर क्या बोला जा रहा है ब्लैक मींस पिंक यानि कि ब्लैक का मतलब ब्लैक है ही नहीं ब्लैक का मतलब एक्चुल में क्या है पिंक है ठीक है न ब्लैक का मतल मतलब क्या है सफेद है तो मतलब यह कि नीले का मीन्स नीला है ही नहीं उसका मीनिंग क्या हो रहा है वाइट हो रहा है जब कि यहां पर अगर हम बात करें देखो गुलाबी का मतलब नीला है तो गुलाबी का meaning गुलाबी नहीं है, गुलाबी का meaning क्या है? blue है, तो यहां पे हमारा जो moment होगा, वो क्या हो जाएगा? right to left, यहां पे हमारा जो moment होगा वो क्या हो जाएगा? right to left यानि कि answer क्या लिखेंगे हम लोग यहां पे pink दोनों के बीच का difference देखो इस प्रकार के प्रश्म में हमारा movement क्या हो जाएगा left to right और इस प्रकार के प्रश्म में हमारा movement कैसे होगा right to left ठीक है ना clear जब भी आपसे means या फिर का मतलब या फिर का और ते इस प्रकार से question पूछे तो यहाँ पर movement क्या हो जाएगा right to left बात कर लेते हैं अगले कोश्चन की ओन अनदर प्लानेट ठीक है ना किसी अन्य ग्रह पर इस्थानिय सब्दावली ने प्रित्वी जल प्रकाश वायू और आकाश के लिए करमसा आकाश प्रकाश वायू जल और प्रित्वी है यानि कि वहाँ प्रित्वी के लिए हम प्रित्वी कहके नहीं बुलाते हैं हम उसको क्या कहके बुलाते हैं आकाश जल को हम जल कहके नहीं बुलाते हैं क्या बुलाते हैं प्रकाश बुलाते हैं प्रकाश को हम वायू बुलाते हैं वायू को हम जल बुलाते हैं और आकाश को हम क्या बुलाते हैं प्रिच्वी बुलाते हैं यानि कि किसी दूसरे ग्रापे ये शब्दा वलिया हैं, अगर हम उसको compare करें अपने ग्राए के शब्दा वली के साथ, ठीक है, चलो, पूछा क्या है प्रश्न में, अगर कोई वहाँ प्यासा है, तो वहाँ क्या पिएगा, तो अबिस सी बात है, पिएगा तो जल ही प्यासा है, लेकिन जल को हम जल कहे के नहीं बुलाएंगे, तो जल को हम क्या कहे रहे हैं, किसी अन्य गिरापे, इसके बारे हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे, तो जल को हम लोग क्या कहे रहे हैं, आकाश और जल को हम लोग कहे रहे हैं, प्रकाश, यानि कि कोई अगर उस particular planet पे क्या है प्यासा है तो क्या पिएगा प्रकास यानिकी लाइट तो इसका आंसर क्या हो जाएगा option number 1 इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा option number 1 तो I hope कि यहाँ पर आपको तीनों प्रश्णों के बीच का अंतर समझ में आया होगा ठीक एक बार मैं फिर से यहाँ पर डिसकस कर दे रहा हूँ देखो जब कभी भी आपसे call या रेटेनाइस करके पूछेगा तो आपको कुछ नहीं करना है पाइनली जिसके आभी color पूछा गया है या जिसके लिए भी यहाँ पे पूछा गया है आप क्या करोगे simply right to sorry left to right move on कर जाओगे और जो भी आपका answer होगा आप उसी को क्या करोगे mark करोगे लेकिन जब कभी भी means या फिर का earth या फिर का मतलब करके पूछेगा आपका जो moment है वो कैसा होगा वो होगा right to left ना कि left to right कैसा होगा right to left और यहाँ पे तो देखो words को substitute किया गए था substitutional coding क्यों करते है क्योंकि प्रित्वी को हमने substitute किया किसके साथ में आकास के साथ में जल को हमने substitute किया किसके साथ में प्रकास के साथ में प्रकास को हमने substitute किया वायू के साथ में वायू को हमने substitute किया जल के साथ में और आकास को हमने substitute किया तो हमने क्या क्या simply दिये गए आपके शब्दावली में जो भी यहाँ पर terminology होती है उसके लिए हम लोगों ने क्या किया दूसरी terminology को use किया यानि कि उसको हम लोगों ने क्या कर दिया substitute कर दिया तो अब बेसी बात है जब इसको आप क्या करोगे कोई भी व्यक्ति प्यासा होगा तो gel के लिए जो terminology है वहाँ पे वो क्या है आपका प्रकाश तो answer क्या हो जागा है आपे light तो I hope कि यहाँ आपको अंतर समझ में आया होगा जो कि हम क्या करते हैं silly mistakes करते हैं इस प्रकार के आसान से प्रश्णों में clear तो आज के लिए इतना ही मिलते हम लोग next class में जहाँ पे हम लोग बचे हुए types को भी क्या करेंगे discuss करेंगे और रही बात इस particular class के short notes की तो वो आपको कहा मिलेगा तो मैं फिर आपको बता दूँ आपको competition community की website मिलेगा और जैसे ही हम लोग इस topic को हतम करेंगे यानिक यह topic जैसे ही हमारा complete होता है इस topics related जो भी आपके practice questions होंगे वो भी आपको कहा मिलने वाले हैं competition community की website पे रही बात telegram channel की या telegram group की तो जल्द ही वो आपको create करके link provide करा दिया जाएगा जिससे जो भी आपके doubts आ रहे हैं चाहे वो class से related हो या फिर जो भी आपको short notes provide करा जाता हो या फिर जो भी आपके यहांपे question के लिए आपको sheets provide करा जाएगे उनमें से कुछ प्रस्ण आपसे बनेंगे कुछ नहीं बनेंगे ठीक है तो इस प्रकार के प्रस्णों को discuss करने के लिए आपको यूट्य टेलिग्राम ग्रूप जल्द ही create करके उसका link आपको दे दिया जाएगा तब तक जो भी आपके पास available resources है वहां से आप क्या करोगे practice करते रहोगे ज जब group create करेंगे तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं next class में thank you